लेटेस्ट एक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूटूब चैनल सीस्ट एक टूटिरल्स को और इस बेल का एकन को दबाएं ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके इंबॉक्स में मिल सकें हेलो फ्रेंड्स वन्स अगैन वेलकम तो सीस्ट एक टूट्रेल्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूटूब चैनल सीस्ट एक टूट्रेल्स में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओनलाइन ठगी के बारे में कि किस तरह से लोग नए नए इजाद कर रहे हैं ओनलाइन ठगी किया और किस तरह से आपको ठगने की कोशिश की जा रही है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों अचकर सोशल मीडिया विखास तोर से वाट्सप पर इस तरह के बहुत सारे मैसेज़ वाइरल होते रहते हैं जो किसी ना किसी तरह किसे हमारी जिंदिगी को परभावित करते हैं या हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं उन्हीं में से एक मैसेज है जो मेरे पास आया उसमें बताया गया था कि कि आपको किस तरह से ओनलाइन ठगी से सावधान रहना चाहिए मुझे नहीं पता उस मेसेज में कितने सचाय थी बट ये कहीं ना कहीं हमें इस चीज के लिए आगाह करता है कि आपको इस तरह की ठगी से बचना चाहिए इस मेसेज में बताया कि हुब हो उस वेक्ति की जुबानी में मैं आपको बताना चाहरा हूँ उसने जो मैसेज में लिखा है उसमें लिखा था कल शाम को मेरे पास एक कोल आया जो कि एक लड़की का था उस लड़की ने फॉन उठा थे कहा कि सर में किसी जोब के लिए रजिस्ट्रेशन कर रही थी और वहां गलती से मैंने अपने मोबाइल नंबर की जगा आपका मोबाइल नंबर डाल दिया है बिकोज मोबाइल नंबर में काफी समानता है तो प्लीज अभी थोड़े दिर में आपके पास एक OTP आएगा प्लीज आप मुझे बता दीजिएगा मेरी जिन्दगी का सवाल ह बात बिल्कुल जिनाएन लग रही थी वास्तविक लग रही थी कि कहीं न कहीं हो सकता ऐसा हुआ हो और जैसे ही मैंने अपना मोबाइल चेक किया तो उसमें दो मैसेज थे एक मैसेज OTP का था जिसमें OTP था और दूसरा मैसेज था उस किसी नंबर से जिसमें लिखा हुआ तो मैं मैसेज देखी रहा था कि इतने में दुबबरा कोल आया इस बार जो नंबर था कोल करने वाला वह दूसरा था तो मैरे जैसे फोन उठाया फोन उठाता ही उधर से वही समधुरवाज लड़की की मेरे कानों में पड़ी वह कही थी प्लीज सर आपके पास OTP आ गया होगा प्लीज मुझे बता दीजिए उस नंबर पर फोरवर्ड कर दीजिए आपकी बहुत महरबानी होगी यह मेरी होते हैं तो दोस्तों चलिए मुझे बताइए कि अगर आप वहां पर होते तो आपको क्या करना था या आप क्या करते हैं मैं बताता हूं कि इस वैक्ति ने क्या किया पर मुझे पहले आपका रेस्पोंस चीए आप कमेंड बोक्स में मुझे बताइए कि आपने क्या सोचा ह इस वक्त कि आप क्या करते हैं गर इस situation में होते तो तो दोस्तों उस वेक्ति ने कहा कि आपकी बात बिल्कुल वास्तिक लग रही है और बिल्कुल सही बोल रही हो आप लेकिन मुझे पहले verify करना है तो please आप उस number से मुझे call कीजिए एक बार जो number आपके पास मेरे जैसा same to same है ताकि मैं verify कर सकूँ कि आप ने जो भी मुझे कहा है या जो भी कहानी मुझे सुनाई वो बिल्कुल सही है तब वो लड़की बोलती है कि सर वो कहना बात यह है कि मेरे उस number में balance नहीं है इसके बात वो लड़की थोड़ी उखड़ कर बोली क्या असर आपको एक लड़की की बात पर विश्वास नहीं है तब उस वेक्ते ने कहा कि बात विश्वास या लड़की या लड़की की नहीं है बात यह है कि मैं आपको जानता नहीं हूँ तो बिना सोचे समझे बिना जांचे कैसे आपकी भरोसा कर लूँ तो प्लीज आप मुझे उस नमबर से एक बार कॉल कीजी तो इसके बाद वो लड़की गुसे में बोलती है कि रहने दीजिए सर कोई बात नहीं आप जिसे दुष्ट लोगों की वज़े से ही लोगों का मानवता से भरोसा उठ गया है कोई किसी की साहता नहीं करना चाहता है और उसके बाद उसने दो-चार गालियों के साथ उसने फोन काट दिया जो लड़की थोड़ी दिर पहले बहुत ही मधूर आवाज में बात कर रही थी और जिसकी बातों से आप पिगल रहे थे उसने इतनी करशक आवाज में बात की जिसको सुनना मेरे लिए थोड़ी दिर के लिए बहुत शोकिंग था इसके बाद जैसे उस लड़की ने फोन काटा तो मेरा मन भारी हो गया और मुझे लगने लगा कि शैद मैं थोड़ा ज़्यादा ही अंदिविस्वास या टेक्निकल होता जा रहा हूँ बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं हूँ मुझे उसकी बात सुननी चाहती और उस पर विस्वास करना चाहता तो इसी यही सोच के मैंने मैं सोचा कि क्यों ना मैं उसे OTP बता दूँ और यह सोच के मैंने जैसे इपना फॉन उठाया मेरी मोबाइल के स्क्रीन पर एक नॉटिफिकेशन फ्लेश हुआ जो कि ऐसी ऐसी बैंक से मेल थी एक जो किस तरह से था डियर सर देखते मेरा दिमाग चक्रा गया और मैं संड रह गया मानोता के नाम पर इतनी बड़ी ठगी इतनी बड़ी धोकेवाजी मन गुसे से भर गया और मैंने लड़ाई के मोड में उस लड़की को दुबबरा कोल किया जिससे मैंने नंबर डायल किया तो वहां से आवाज आ रही थी दे टेलिन और कॉस्टमर यॉर ट्राइंग तुरिस इस नोट अविलेबल दोस्तों ये कहानी आपके मेरे या किसी के भी साथ कहीं भी घट सकती है जिससे टेकनलोजी बढ़ती जा रहे हैं नए नए टेकनलोजी आती जा रहे हैं लोग अवेर होते जा रहे हैं इस ओनलाइन फ्रोड के बारे में ओनलाइन ठगी के बारे में तब से जो आपको ठगने वाले हैं, ठगी करने वाले हैं, यह लोग भी काफी टेक्निकल होता जारे हैं, और आपके emotions का गलत फायदा उठाना चाहरे हैं, यह जबरदस्ती आपके emotions के साथ खेलते हैं, और आपको बेवकूप बनाते हैं, आपके emotions में फसा कर, तो कही ना कहीं स्टोरी आपसे मुझसे कहीं ना कहीं जुड़ी भी है, कोई ना कोई इस ठगी का सिकार हो सकता है, आप या आपके relatives, आपके friends इस तरह की ठगी का शिकार ना हो, इसलिए इस ठगी के बारे में जानना बहुत जरूरी है, दोस्तों जिसा कि आपको पता है कि आज के टाइम प तब तक आप OTP ना बताएं, या आपके सुरक्षा के लिए बहुत जरूरी है, वरना चंद सेकंड लगते हैं आपके जिंदिगी भर की जमा या कमाई हुई पूंजी या आपकी बचत एक जटके में किसी और के अकाउंट में ट्रांसफर हो सकती है, कोई भी आपके इस OTP क पता करके आपके अकाउंट से पैसे ट्रांसफर कर सकता है, डिटक्ट कर सकता है, या आपके ओनलाइन नेट बैंकिंग के पासवर्ट चेंज कर सकता है, उस बैंक अकाउंट से आपका मोबाइल नमर अठाकर किसी और का मोबाइल नमर एड़ कर सकता है, तो प्लीज इस तर करने वाले आपको bank कर्मी बनकर भी phone कर सकते हैं वो यह कह सकते हैं आपके bank से बोल रहा हूं इस तरह से आपके account का verification करना आपका अधार number verify करना आपका pain card verify करना कोई भी verification करना है आपका item card block हो गया है उसे renew करना है कुछ भी तो आपको OTP पूछ सकता है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि bank हमेशा कहता है कि वो कभी बी आपसे OTPना यां आपके bank की जो नीजी ग्रे बटन है, लाइक का, थम्ब का, उसे ब्लू कर दें दबाकर और इस वीडियो को लाइक कर दें साथ ही पने फ्रेंड्स और रिलेटिव्ज के साथ इस वीडियो को शेर करें ताकि उन्हें भी इस ठकी के बारे में पता चल सके और वो अवेर रहें इस चीज के बारे में, और मेरे नए दोस्तों या नए मैमानों से रिक्वेश्ट है कि अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, या पहली बार इस चैनल पर आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू वेरी मच, अब मुलाकातो के अगरे वीडियो में, तब तक, बाय, गुट नाइट